और रीमा है, सुमेरा है, वो, वो आपकी फुप्पी है, तो बहुत याद करते हैं, रो रो कर आंखों आंखों में सफ़ेदी आ चुके हैं। सीमा आप समझो, आप उनके पास जाओ, हमारी शादी रहे ना रहे, शादी तो नहीं रहेगी, मगर आप अपने मुल्क प्यारा पाकिस्तान है, आप उनमें आओ और बच्चे मेरे हैं, आप इधर कम से कम आप इधर रह सकते हो, अपने बच्चों को देख सकते हो, आज ले जा सकते हो, देख सकते हो। ऐसा देखो कुछ नहीं है, आप समझो कुछ नहीं होगा आपको, ये मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ। मैं हैदर बच्चों का मुस्तकबिल हूँ और आपको भी कुछ होने नहीं दूंगा, मैं हूँ ना, आप एतबार तो करो। आपको जो बात है आप मुझे कर सकते हो, बात बात कर सकते हो, जो भी बात है, आपको जो डाउट है। आपने पहले भी मार खाई है, अब भी मार खा रहे हो, बहुत सारे ऐसे सबूत हैं एपी सिंह साहब, शायद सीमा आपको भी नहीं बताता हो, ये मैं आपको वाज़ेह तौर बता रहा हूँ। क्यों इस पे मार पड़ता है, क्यों लोग मारते हैं इसको, वजह क्या है, इसका कारण क्या है, ये आप आप बेहतर समझ सकते हो। सीमा को कहना चाहता हूँ, कब तक मार खाते रहोगे आप? एक देखो, आपका प्यारा पाकिस्तान मुल्क, अपने बहन भाई सब आपका वेट कर रहे हैं, आप अच्छा बनो और आ जाओ, बच्चों का ज़िंदगी अब ख़राब मत करो, जो हुआ सो हुआ, मज़ीद ख़राब मत करो प्लीज़। खुदारा ये वीडियो आप तक पहुँचे तो आप ज़रूर राय का इजहार ज़रूर करना। बहुत नाइंसाफ़ी हुआ हुआ है, मैं मुसलसल कहता आ रहा था सीमा को, आप लोगों को याद है, अभी वीडियो तो ये अब वायरल हुए, मेरे को उस दिन से पहले पाँच दिन पड़े हुए हैं, जैसे सीमा और मैं लाइव आए थे। मैंने कहा सीमा आपने मार खाई है, मैं चिल्ला चिल्ला के सबको कह रहा था, अब भी ऐसे सबूत मेरे पास हैं। मैं एक यूट्यूब चलाने के लिए या अपने को या अपने चैनल को फेमस करने के लिए नहीं आता, मैं बाप हूँ बच्चों के लिए आवाज़ उठाने और आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करने आता हूँ कि आप खुदारा मेरी आवाज़ बनो। सीमा अब भी, सीमा के जो अब भी सबूत हैं वो ऐसे हैं कि चौंकाने वाली बात है, सब कुछ मेरे पास पड़े हुए हैं, वो मैं क्या बताऊं। अगर मैं अपने चैनल पे चलाऊं तमाम लोग यही कहेंगे तो हैदर भी देखो वही चैनल चलाने के लिए कर रहा है। मैं बाप हूँ, मेरा ईमान जो है ये गवारा नहीं करता कभी भी। जो ये आजकल आप लोग देख रहे हो ये कब से मेरे पास पड़े हुए हैं, ऐसे दर्जनों सबूत मेरे पास हैं, मैं क्या क्या पेश करूं, क्या क्या मैं उनको बताऊं। सीमा बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं इस बातों पे नहीं आना चाहता। देखो मैं बहुत परेशान हूँ बच्चों से लेकर, मैं एक यूट्यूब या अपने को फेमस के लिए नहीं, बाप हूँ, मुस्तकबिल अपने माएँ बहनें बेटियों और भाई साहबों को यही कहता हूँ कि आवाज़ बनो खुदारा। रमज़ान का बाबरकत महीना चल रहा है, ईद बहुत करीब है, बच्चे अब तक नहीं आए, हम कोशिश तो कर रहे हैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जो है सीमा को भी पता है, सीमा खौफज़दा हो चुका है, एपी सिंह साहब है और जो है नेत्रपाल है, बाबा है, उनको मैं कहना चाहता हूँ कभी भी गलत जो गलत है, आप कोई भी हो, आप एडुकेट हो ज़रूर, मगर जो है एडुकेट वाली बातें करो, आप इंसानियत को हमेशा ज़िंदा रखो। एपी सिंह साहब देखो, आप अगर आप मेरी जगह पे आप होते आपका क्या कैफियत हो सकता? मैं एक आज बड़ी रिस्पेक्ट से, आपकी इज़्ज़त से नाम भी ले रहा हूँ। देखो मैं भी बाप हूँ, सीमा आप हो या कोई और हो या मैं हूँ, जिसकी बीवी बच्चे लेकर अपने शोहर को धोखा देकर पाकिस्तान अपने मुल्क को छोड़कर इस्लाम चेंज करके चल गए, उनकी अपनी राज खुशी है, हम उनको ना कह सकते हैं ना आप उनको कह सकते हो जो है। बाकी देखो चार बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है। आप आपने कल देखो एक भड़ास निकालने की कोशिश करते हो एपी सिंह साहब, आपने कहा कि दुश्मन मुल्क पाकिस्तान है, उनकी जो है ज़मानतें इधर नहीं हो सकते। वो दुश्मन की मुल्क की आपके कहने पे, आपके बतौर आप हमारे को दुश्मन मुल्क करार दे रहे हो। तो देखो एपी सिंह साहब, मेरे बच्चे हैं गुलाम हैदर, फरहान खान, फरवा बतूल, फरिया बतूल, फरहा बतूल भी पाकिस्तानी हैं, ये मैं आपको वाज़ेह बता रहा हूँ। तो आपके कानून या आप उनको किस कानून के तहत रह रख सकते हो, मुझे ज़रूर बताना। बच्चों का रियल बाप मैं हूँ। देखो बच्चों की ज़िंदगी एपी सिंह साहब ख़राब मत करो। आपको भी छोटे बच्चे होंगे, आपकी बहनों के बच्चे होंगे, आपकी आपको शायद बेटा होगा, उनके बच्चे होंगे, आपके नवासे, पोता पोती। आप समझो, देखो मुल्क को या अपने ज़ाती मफाद को मेरे ब, मेरे बच्चों पे इस्तेमाल मत करो। आपको ज़ाती दुश्मनी है, मुल्क से है, लोगों से है, वो अलग बात है। ये चार बच्चे मिस्कीन मेरे बच्चे हैं। इलीगल सीमा जो अकल से प्यादल था, कोई भी बाशऊर माँ या जहनी सही तौर माँ ऐसा नहीं कर सकता कभी भी जो उसने किया। क्या उनको हम बैठ के भला बुरा कहें? वो उनकी ज़ाती ज़िंदगी है, उससे मेरा कोई ताल्लुकात नहीं है, मगर अब भी वो मेरी निकाह में है, मैं उसको कभी नहीं छोड़ूंगा। अदालत अदालत पे ज़रूर मैं जो है आएगा पेशी पे किधर जाएगा। अदालत सबके लिए बराबर है, हिंदुस्तान का हो या पाकिस्तान का हो। एपी सिंह साहब ये याद रखना, मैं एक बाप हूँ, मेरे साथ सीमा ने नाइंसाफ़ी किया तो ऊपर वाला उनके साथ भी नाइंसाफ़ी करेगा। मैं कभी भी खामोश नहीं रहूँगा, ये मैं आपको वाज़ेह बता रहा हूँ। हर कानून का दरवाज़ा खटखटाऊंगा। तमाम इंडिया के लोग को, को मुखातिब होकर मैं कहता हूँ, तमाम माएँ, बहनें, बेटियाँ और भाई भाइयों को कहना चाहता हूँ, देखो वो भी बाप होंगे, उनके भी बच्चे होंगे। यार आप किस कानून के तहत या किस सीमा सीमा ने अच्छा काम किया जो आप उनका सपोर्ट कर रहे हो? प्लीज़, इंसानियत अब भी है माशाल्लाह, बहुत सारे लोग हैं हमारे साथ हैं, फ़ख्र है उन लोगों पे, अल्लाह पाक की कसम उन लोगों पे मुझे फ़ख्र है। हिंदू धर्म में होकर हैदर का साथ देना, इंसानियत का साथ देना बहुत बड़ी बात है। यकीन मानो मुझे खुशी होता है। बहुत अच्छे मुखलिस लोग हैं, मैं उनका कितना भी शुक्रिया अदा करूं फिर भी कम है। एपी सिंह साहब आप भी, अल्लाह पाक आपको भी हिदायत दे, आप अपने सही रास्ते पे आए। और चार बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है, देखो आप खुद समझ सकते हो, एडुकेट हो, हमसे या दुनिया में जो आम लोगों से आप लोगों का तजर्बा बहुत है, मैं समझ सकता हूँ। मगर देखो यार गलत तो गलत है ना, आप कब तक साथ दोगे? हम्म आप अच्छी इंसान बनो। और देखो बच्चों की ज़िंदगी पाकिस्तान में है एपी सिंह साहब, मेरे साथ नाइंसाफ़ी करके चार बच्चे इनलीगल सीमा भारत में घुस के बैठा हुआ है, खुद भी मार खा रहे शायद इसका इल्म आप तक भी ना पहुंचा हो। मैं भी कह रहा हूँ कि जो सीमा को पिटाई हो रहा है, मार खा रहा है, शायद वो आप तक भी नहीं पहुंच रहा है ये बातें। मगर देखो लीगल पे, कानूनी तौर तरीके पे जो होना चाहिए उसके तहत, हद से ज़्यादा नहीं कभी भी। जो देखो कोई उसको मजलूम समझता है, कोई उसको शातिर समझता है, तो आपको भी बेहतर पता है मुझसे, आप इंडिया में रह रहे हैं, आपको बेहतर पता है कि आप बच्चों को बच्चों का आप भी ख्याल करते हो, बच्चों का आप ख्याल रखते हो, ये भी मुझे पता है। आपको जो बातें हैं, जो मार पड़ रही है, वो आप तक भी शायद नहीं पहुंच रहा है। एपी सिंह साहब याद रखना, बच्चे हैं, छोटे हैं, देखो नेता सचिन उनका मुस्तकबिल नहीं है एपी सिंह साहब, कभी भी नहीं। बच्चों का बाप मैं हूँ, आप खुद अच्छे तरीके से समझ सकते हो। तमाम हिंदुस्तान के एडुकेट हैं, जज साहब हैं, वकील हैं, सबको मैं कहना चाहता हूँ कि मैं, मेरा आवाज़ आप लोग ही हो, आप बनो यार। अगर पाकिस्तान गवर्नमेंट करता तो सबसे पहले कुछ करता, इन्होंने कुछ नहीं किया क्योंकि मजलूम और गरीब का कोई नहीं है एपी सिंह, याद रखना। आप देखो बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है, छोटे हैं यार, आठ से दस माह हो चुके हैं। आप ये मुल्कों की बातें या इस्लाम के या धर्म के, प्लीज़ खुदा रहा आप ऐसी बातें मत करो। आप एक एडुकेट हो, अपने जो है आपको पता है, कानूनी बातें किया करो। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप ये वीडियो सम, आ, सुनोगे और जवाब भी ज़रूर दोगे। चार बच्चों की ज़िंदगी का सवाल है, आप ऐसा ना करो यार। कब तक आप बच्चों को मसलन आप इनका सपोर्ट कर रहे हो, कब तक करोगे यार? अब भी आप भी एक दिन बेजार हो जाओगे ना। सोचो, कोई किसका नहीं होता। आज आप, आपका आपका वैल्यू है, आपका वकार है, आपके पास लोग हैं, आप आते हो जाते हो, उनसे मिलते हो, मुझे सब पता है। मगर कब तक एपी सिंह, कब तक नहीं होगा। आज आप उनको दे रहे हो, कल कौन देगा? सोचो, बच्चों की ज़िंदगी ख़राब मत करो खुदा रा, अच्छे इंसान बनो। और जो है सीमा को कुछ नहीं होगा पाकिस्तान में, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। पाकिस्तान के लोग जैसे लोग समझते हैं या सीमा को कहलवाया जाता है या सीमा कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सीमा का भाई बहन, उनका लोग, उनका मुस्तकबिल पाकिस्तान में है। एपी सिंह छोटे बच्चे हैं, चलो उन्होंने गलती किया, इनलीगल गया ना, तलाक लिया, ऐसे ही ऐसे चला गया, तो देखो फिर भी तो पाकिस्तानी है ना सीमा। कब तक रहेगा? आप मसलन हो, कब तक उसका साथ दोगे? सब आप जैसे नहीं हो सकते। शायद आप अच्छी भाई बनने की कोशिश कर रहे हो, मैं समझ सकता हूँ। तो देखो सब आप जैसे नहीं बनेंगे फिर, याद रखना। आप आप खुद मुझसे बेहतर कानून को भी समझते हो और जो है कानूनी किताब जानते हो। आप वो फैसला करो जो लोग आपको अच्छे अल्फाजों में याद करें। एपी सिंह साहब, आज सिर्फ ये खसूसी वीडियो मैं एपी सिंह और सीमा को कहना चाहता हूँ कि सीमा सब अच्छे नहीं होते, बच्चों की मुस्तकबिल पाकिस्तान में है, बच्चे पाकिस्तानी हैं। आप देखो कभी भी।
और कितना भी लोग आपको चाहें फिर भी आप पाकिस्तानी हो। बच्चों का ज़िंदगी, बच्चों का मुस्तकबिल पाकिस्तान में है, आपको कुछ नहीं होगा। आपकी भाई है और रीमा है, सुमेरा है, वो, वो आपकी फुफ्फी है, तो बहुत याद करते हैं, रो रो कर आंखों आंखों में सफ़ेदी आ चुके हैं। सीमा, आप समझो, आप उनके पास जाओ, हमारी शादी रहे ना रहे, शादी तो नहीं रहेगी, मगर आप अपने मुल्क प्यारा पाकिस्तान है, आप उनमें आओ और बच्चे मेरे हैं, आप इधर कम से कम आप इधर रह सकते हो, अपने बच्चों को देख सकते हो, आज ले जा सकते हो, देख सकते हो। ऐसा देखो कुछ नहीं है, आप समझो कुछ नहीं होगा आपको। ये मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ। मैं हैदर बच्चों का मुस्तकबिल हूँ और आपको भी कुछ होने नहीं दूंगा, मैं हूँ ना। आप एतबार तो करो, आपको जो बात है आप मुझे कर सकते हो, बात बात कर सकते हो, जो भी बात है, आपको जो डाउट है। आपने पहले भी मार खाई है, अब भी मार खा रहे हो, बहुत सारे ऐसे सबूत हैं एपी सिंह साहब, शायद सीमा आपको भी नहीं बताता हो। ये मैं आपको वाज़ेह तौर बता रहा हूँ। क्यों इस पे मार पड़ता है, क्यों लोग मारते हैं इसको, वजह क्या है, इसका कारण क्या है, ये आप आप बेहतर समझ सकते हो। सीमा को कहना चाहता हूँ, कब तक मार खाते रहोगे आप? एक देखो, आपका प्यारा पाकिस्तान मुल्क, अपने बहन भाई सब आपका वेट कर रहे हैं। आप अच्छा बनो और आ जाओ, बच्चों का ज़िंदगी अब ख़राब मत करो, जो हुआ सो हुआ, मज़ीद ख़राब मत करो प्लीज़। खुदारा ये वीडियो आप तक पहुँचे तो आप ज़रूर राय का इजहार ज़रूर करना। बहुत शुक्रिया। व्हाट्सअप नंबर है आपको, हर चीज़ है, आप बात भी कर सकते हो, क्यों नहीं कर रहे हो, बात बात करना चाहिए। तब तक दीजिए इजाज़त। तमाम जो इंडिया से, पाकिस्तान से जो लोग देखते हैं, प्यार करते हैं, मैं उनका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह सबको खुश रखे, हिफ्ज़ अमान में रखे। याद रखना अपने भाई को, इंशाअल्लाह बच्चे भी ज़रूर आएंगे, सीमा पाकिस्तान आएगा। एपी सिंह साहब तक ये मैसेज जाएगा ज़रूर, वो भी इंसान है, उसका भी जो है इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उनको अकल देगा। तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। मुझे मैं नहीं आना चाह रहा था, अल्लाह पाक की कसम, आज मैंने सोचा कि चलो मैं बात कर लूँ। बहुत शुक्रिया, मुझे दीजिए इजाज़त, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखना।